चिन्वारा के आसराम गुरुकूल में बड़ा हाथसा हुआ है कुछ दिनों पहले गुरुकूल में लगाए गए बॉयलर में खराबी की जाश करने पहुचे इंजिनियर की हाथसे में मौत हो गई बताय जा रहा है कि बॉयलर को सुधार्थ समय अचनक वह फट गया है जिसकी चपेट में आए इंजिनियर की घटना स्टल पर ही मौत हुई है जबकि आसपास मौझूत अन्य महिलाए गंबी रूप से खायल हुई है हाथसी की सुचना मिलने के बाद पुलीस और प्रशासनी कदिकारी मौके पर पहुच चुके है बताय जा रहा है कि बॉयलर पटने से चार महिलाए पूरी तरह जखमी हुई है जिनने एंबुलन्स की मदद से ततकाल जिला अस्पताल पहुचाया गया घटना स्तल पर पुलीस का भारी अमला तैनाथ है बॉयलर पटने से गुरुकुल का कीचन पूरी तरह से तहसनेस हो चुका है फिलाल इस हाथ से की जाज जारी है क्योंकि बॉयलर कुछ दिन पहले ही लगाया गया था जिसमें आखिर क्या तकनी की खराबी आई है और किस वज़े से यह फटा इसका अभी तक खुलासान नहीं हो पाया है हाला कि जिन महिलाओ की हालत गंबीर है गुरुकुल में उसे समय नाश्टा कर रही थी इन में दो व्यक्ती एक तीन पहले ही हैदराबाद से बॉयलर फिट करने के लिए छिनवाड़ा आये थे बाइट संजीू सियं एडिशनल स्पी गाहल महिलाओं में एक महिला की थोड़ी सी सिती खराग है चारों को जो है सुप्ताल बिजवाया गया है और हम लोग सब मौके पे हैं यहां तो पुलिस की टीम इंवेस्टिजिएशन कर रही है बिजवाया हुआ है जो कि स्पोर्ट का तारह है और जो भी चीज़ें आएंगी इंवेस्टिजिएशन में पता चल रहा है अभी प्रारम्दिक जाच में कुछ पता चल रहा है कि जो है वहां पे जो पहले जो गैस चुला है उसमें खाना बनता था अभी आज या कल से ही जो है जो गैस सिलेंडर जो है उसके बनना शुरू हुआ था तो हम लोग देख रहे हैं यहां तो भी डीज़ें की मदद लेंगे और जरूरत होगी तो फोरेंसिप की मदद लेंगे तो इंवेस्टिएशन में जो भी चीज़ें आएंगे तो आदार क बीस से न्योज के लिए छिनवारा से शेखर रचपूत की रिपोर्ट